हमने बच्पन से ही दुनिया के कई अजूबे जैसे Great Wall of China, एजिप के पिरामिट्स के बारे में बढ़ा है और उनके बारे में सुनके काफी हैरान भी हुए हैं। लेकिन हमारे इंडिया के एक ऐसे ही अजूबे को शायद हमने ही इतिहास के पंदों में कहीं भुला दियान। आज हम जिस अजूबे की बात कर रहे हैं वो है महारास्टर में मौझूद केलाश मंदर जो की औरंगाबाद से करीब 30 किलोमेटर की दूरी पे है। केलाश मंदर एंजिनेरिंग का एक नायाब अजूबा है जो की एथिन्स के पार्थनन से दूने एरिया में फैला हुआ है। कहते हैं कि ये मंदर अठारवी सधी में बनाया गया था। लेकिन इस मंदर की चौकाने वाली बात तो ये है कि ये मंदर एक विशाल चटान को उपर से नीचे तक तराश के बनाया गया था। यहां का जो में शिव मंदर है वो नीव से 25 फीट की उचाई पे बनाया गया है। जो की देखने में ऐसा लगता है मानों हातियों के जुंड के सहारे बनाया गया हो। और ऐसा लगता है जैसे हातियों ने मंदर को उठा रखा हो। केलाश मंदर ने अपनी जटिलता से दुया के कई आर्किटेक्स और हिस्टॉरियन्स को आश्चरे चकित कर दिया है। केलाश मंदर भगवान शेव के घर को दर्शाता है और इसको केलाशनात मंदर भी कहते हैं। यह मंदर तेबेद के केलाश परवत को ध्यान में रखकर उसके जैसे बनाया गया था। इस मंदर की दिवारों में कई नकाशिया हैं जो रामायन महाभारत की कहानियों को बया करती है। यहां की नकाशियों में से एक नकाशी काफी आकरशक है। जो कि रावन के कैलाश परवत को उठाने की कोशिश करने वाली नकाशी है ये मंदिर करीब 164 फीट गहरा, 109 फीट चोड़ा और 98 यानि की 98 फीट उचा है और इसको बनाने के लिए तकरीबन 4 लाख टंग चटान की हुदाय की गई थी एक ही चटान से बनाई गई ये दुनिया की सबसे बड़ी संद्चना है ये मंदिर आर्किटेक्चर के हिस्ट्री में सबसे चौपाने वाले निर्माण में से एक है मुगल बादशा और रंगजेब जिसने हजारों हिंदू मंदिरों को नश्च किये थे उसने भी केलाश मंदिर को तोड़ने की कोशिश की 16.82 में उसने ये मंदिर तोड़ने का आदेश दिया ताकि इसका नामों निशान भी न रह सके करीब एक हजार लोग तीन साल तक और रंगजेब के कहने पर इस मंदिर को तोड़ने की कोशिश करते रहे लेकिन फिर भी वो मंदिर का ज़ादा नुकसान नहीं कर पाए ज़ादा से ज़ादा वो सिर्फ कुछ मूर्तियां ही तोड़ पाए हौरंग जेब की इस कोशिश के बाद उसको एहसास हो गया कि इस मंदिर को पूरी तरह तोड़ पाना मुम्किन नहीं है ऐसा अनुमान है कि इस मंदिर को बनाने के लिए करीब 4 लाख टन चटान खोदी गई थी और वो भी सिर्फ 20 सालों में यानि कि तक्रीबन 55 टन चटान एक दिन में खोदी गई थी अब अगर अंधिरे की वजह से दिन के 12 घंटे के वरकिंग आज माने तो हर घंटे करीब सारे 4 टन चटान खोदी गई अब जिसमें बारिश का दिन, त्योहार या फिर इस मंदिर में की गई बारिक नकाशियों या मूर्तियों को बनाने का वक्त तो जोड़ा भी नहीं सारे 4 टन चटान हर घंटे किसी पहार से तोड़ना आज के वक्त में modern machines के लिए भी बहुत मुश्किल काम है पर यहां तो हम 1300 साल पहले की बात कर रहे हैं जब आज की तरह कोई modern tools भी नहीं होते थे आज के civil engineers भी ये कहते हैं कि ऐसा सेम मंदिर आज के जमाने में 18 साल में बनाना मुम्किन नहीं है तो फिर सवाल ये है कि उस जमाने में ये मंदिर कैसे बनाया होगा जैसा कि Egypt के pyramids के बारे में कहते हैं क्या कोई बाहर के लोग जिनको हम aliens कहते हैं उन्होंने help की या फिर खुद भगवान की मदद से इसे बनाया गया या फिर उस जमाने में हमारा इंडिया अभी के मुकाबले बहुत एडवान्स था कैलाश मंदिर की एक खास बात है कि शरदालू यहां एक स्ट्रॉंग पॉजिटिव एनरजी फिल करते हैं जैसे कि उनके शरीर को वहां की भूमी से कोई शक्ति मिल रही हो और तो और मंदिर में जो मधम आवाज गोंचती है वो मानो ऐसी लगती है जैसे वो आवाज मंदिर की मूर्तियां वहां की दिवारों से कुछ बोल रही हो ये बाते साफ दर्शाती है कि मंदिर के अंदर का डिजाइन कितनी बारी किसे बनाया गया होगा हाला कि हमारे यहां मंदिरों के रूप में इन विशाल कलाकृतियों की ज़्यादा रिसर्च नहीं की गई लेकिन एक बात तो साफ है कि हमारी ये संदचनाएं एजिब के पिरामिड या दुनिया के किसी भी अजूबे से कम नहीं है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और हमें नीचे कॉमेंट्स हों बताइए और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के लिए यहां क्लिक करें थांक यू